गुड मॉनिंग दोस्तों आज मैं आपको बताऊंगा कि कैसे आप अपने घर पे मनी प्लांट को ग्रो कर सकते हैं तो यहां पर मैंने कुछ ली हुई थी आप देख रहे हैं जिस तरीके से मैंने इनको कट किया हुआ है तो इनकी जो स्टेम रही है इसमें से आपको इसको कुछ इस तरीके से कट करना है कि लीफ के साथ इसकी स्टेम भी आए और अब आप क्या करना है आपको इसको नॉर्मल पानी में डिप करके रखना है अराउंड वन तू टू वीक्स मैंने इनको एक से दो हफ्ते के लिए पानी के अंदर डिप करके रखा था और हर 2 से 3 दिन में मैं इनका पानी चेंज करते जाग रहा था तो इससे क्या होता है कि आपकी जो मनी प्लांट में जो रूट्स रहती है वो उनकी जो ग्रोथ रहती है वो ज्यादा जल्दी हो जाती है आप पानी को हमेशा चेंज करते रहें सोडेट इसमें जो nutrition मेनीपलांट को मिलते रहे मैंने इस भिब्बे के अंदर इसे लगाए हुवा था इस तरीके का normal water यूज़ रिए सकत था और इस तरीके से डिप करके इसको रख दिया था around 1-2 weeks में मेरी अच्छी खासी roots इसमें आगी थी जिसा भी आपने पहले देखा तो अब आपको क्या करना है इसको अराउंड एक हफता और वेट करना है ताकि रूट्स और थोड़ा सा आ जाएं इस पे और इसके बाद आपको इसको री प्लांट कर देना है स्वाइल में तो जब स्वाइल में आप इसको री प्लांट करेंगे तो देखें मैंने इसको री प्लांट कर चुका हुआ हूँ पहले एक वीडियो में तो इसमें आप देख रहे हैं काफी बुशी प्लांट हो गया मेरा यह तो आप भी अपने मनी प्लांट किस तरीके से ग्रोव करिए और लगाइए